बोली पंच परमेष्ठी भगवाने की जै, बोलसित चक्र भगवाने की जै सूरज दिन में चमकता है और चांद रात में चमकता है पर जो चरित्रवान होता है उसकी चमक तो दिन में भी उजाला देती है और रात में भी उजाला दिया करती है तो आईए आज हम चरित्र पद ध्यान सादना के दौरान ये भावना भाते हैं कि हमारे जीवन में भी निर्मल चरित्र का उदै हो, हम भी चरित्रवान जीवन के मालिक बनें, जो चरित्रवान होता है उसका यह लोग भी सुखी बन जाता है और जब वो इस दुनिया को छोड करने के लिए अपनी अंतर आत्मा को निर्मल करने के लिए भीतर में अंत्राय कर्मों का ख्षय करने के लिए और अपने कदम चरित्र की और मुक्ती की और बढ़ाने के लिए निर्मल भावना पूरक चरित्रवाद का आताप ध्यान करते हैं अपने सामबा खड़े हो जाए पांच मिनट तक हम चरित्र पद की धुन लगाएंगे खुब भक्ति भाव से आनद भाव से जोमते मुस्कुराते हुए अपने आपको पूरी तरह से चरित्र में तल्लीन करते हुए लगातार हिर्दय पर ध्यान करते हुए हमें इस ध्यान यात्रा में आगे बढ़ना है अपनी पलकें जुकाएं चेरे पर मीठी मदर मुस्कान लियाएं मुस्कुराएं मुस्कुराते हुए अपने आपको निहारें तन को निहारें, मन को निहारें चेतना को निहारें और भीतर बाहर मुस्कान प्रसनता का संचार करते जाएं, आनन्द का संचार करते जाएं, मेरा रोम रोम प्रसन है, रोम रोम आनन्दित है, भीतर में किसी भी तरह का तनाव, खीचाव, दर्द हो तो सब को बाहर निकाल लें, और अपने आपको सहज, आनन्द भरा, प्रसनत प्रिसनता भरा हलका फुलका बना लें इसी प्रिसनता भरे भावों से हम मंत्र ध्यान का शुभारंब करते हैं सभी कर्ब दवस्ता में आ जाएं Namo Charitasa नमो चारितस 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 आनम स्केजार नमो चारितास नमो चारितास नमो चारितास नमो चारितास नमो चारितास पुरी शक्ति लगाते वे नमो चारितास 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 जर से नामो चारिता साहा नामो चारिता साह नामो चारिता साह मंत्र चालू रहे और धीरे तेरे अपने इस्थान पर विरा जाईए आखें बंद रखें गर्तन और कमर को सिधा रखें सहारा छोड़ दें और ध्यान पुरा नामो चारिता साह नामो चारिता साह नामो चारिता साह एक मिनट और तुन लगा ये जोर से पुरी शक्ति लगा के नामो चारिता साह नामो चारिता साह नमो चारितास नमो चारितास नमो चारितास लेते वे नमो सांस छोड़ते वे चारितास पूरा ध्यान रदय पर हो ह्रदय पर ध्यान करते वे गहली लंबी सांसों का प्रयोग करते रहें स्वास लें तो पेट फूलना चाहिए, स्वास छोड़ें तो पेट अंदर जाना चाहिए एक मिनाट तक और गैली लंबी स्वास अपने फेफणों को शक्तिशाली बनाएं, रदय को शक्तिशाली बनाएं, शरीर को शक्तिशाली बनाएं द्यान का तीसा चरण सांसों के साथ मंत्र का अंधर मंत्र करेंगे, अब हम दो मिनाट तक तेज गती से स्वास लेंगे, तेज गती से स्वास छोड़ेंगे, बाहर में सांस तेज चलेगी, भीतर में मंत्र तेज गती से चलेगा, भीतर की पुरी शफाई करनी है, तन, मन और चेतना की पुरी शफाई करें तेज गति के सांस सांसवा में आवा जानी चाहिए एक मिनट और पुरी शक्ति लगाएं खाल पुरी शक्ति लगाएं पुरी शक्ति लगाएंगा जानी चाहिए सांसों को बाहर फैंकते हुए, पूरा खाली कर ले, शरीर और दिमा को बिलकुल धीला जोड़े, कहीं कोई पकड तनाव न हो, कम्प्लीट रिलेक्स, पूर्ण विश्राँ, रिलेक्स यॉर बोड़ी और माइंड, नो एक्सन, नो रियक्सन, कम्प्लीट रिलेक्सेशन, अपने आपको हिर्दय पर केंद्रित करें, हिर्दय के बीचों बीच, आनंद केंद्र पर जहां खड़ा होता है, वहाँ पर अपने आपको एकागर कर लें, यहां हमारा आनंद केंद्र है यहां पर अपने आपको एकागर करें Concentrate करें और वहां पर सफेद रंग को साकार करते हुए मन की आँखों से लिखें नमों चारितस मन की आँखों से लिखना है वानी को बिलकुल मौन शरीर को मौन, मन को मौन कर लें नमो चारितस्य का ध्यान करते हुए भावना भाएं हे प्रभू, मेरे जीवन में निर्मल चरित्र का उद्य हो हे प्रभू, मेरे जीवन में निर्मल चरित्र का उद्य हो अपने हिर्दया पर ध्यान करते हुए नमोचारी तस्त का ध्यान करते हुए साइयम जीवन की भावना भाएं दिक्षा की भावना भाएं अपने हिर्दया पर संत जीवन के प्रतीक रजोहरण को साकार करें ओगे को साकार करते हुए भावना भाएं है प्रवु मेरे जीवन में भी रजोहरण का हुदयाए मेरे जीवन में भी ओगे का हुदयाए मैं भी संत बनकर अपने जीवन को धन्य कर सकूँ भावना को और गहरा करते जाएं धर्दे के अंतिम छोड तक अपनी भावना को गहरा करते जाएं ताकि हमारे रोम रोम में इस भावना का विस्तार हो मेरे जीवन में संयम का उद्यारे हे प्रभू मेरे अंत्रायों का ख्षय हो और मुझे संयम का उद्यारे चारित्र ही मोक्ष मार्ग को पाने का राज मार्ग है जिसके जीवन में संयम है वो सदा सुखी है जगत में सदा सुखी मोनिराज अपने तन और मन में इस भावों का विस्तार करते जाएं कल्पना करें जैसे हमारे सामने किसी की दिक्षा हो रही है और वो दिक्षा लेने वाला कोई और नहीं मैं खुद हूँ दिक्षा मंडप का अनुभव करें दिक्षा मंडप की कल्पना करें और दिक्षा के उस स्वरुप को साकार करते हुए मेरे गुरु मुझे रजोहरन प्रदान कर रहे हैं और मैं रजोहरन लेकर कि नृत्य कर रहा हूँ हम जो सोचते हैं वही आने वाले कल में हाकिकत बन जाता है संयम की गेरी भावना भाते जाएं पंचम काल में जो इनसां साधु बने वो महान है देवों से राजा से बड़ा संत मुनी का मान है पंचम काल में जो इनसां साधु बने वो महान है भावना भाई ये गहरी भावना भाई ये जब मेरी दिक्षा हुई थी तो गुर्दिव ने एक भजन गाया था वही भजन हम ध्यान में गुन गुनाते हैं और भावना भाते हैं कि मेरे जीवन में भी सैयम का उदे आ रहा है और मैं भी सैयम के मार्ग पर अपने कदम बढ़ा रहा हूँ आज किसी ने कदम बढ़ाया आज किसी ने राह चुने आज किसी ने सैयम धारा आज किसी की आँख भरी आज किसी ने सैयम धारा आज किसी की आँख भरी आज किसी ने कदम बढ़ाया आज किसी ने कदम बढ़ाया आज किसी ने राह चुने आज किसी ने सैयम धारा आज किसी की आँख भरी आज किसी ने सैयम धारा आज किसी की अरे छोड़ दिया घर बार की जिसमें जीवन तुमने पाया था छोड़ दिया घर बार की जिसमें जीवन तुमने पाया था तोड़ दिया वो बंधन जिसको जनम जनम से बांधा था तोड़ दिया वो बंधन जिसको जनम जनम से आज उठे वो कदम की जिसमें मुक्ती की आवाज छिपी हाँ आज उठे वो कदम की जिसमें मुक्ती की आवाज छिपी आज किसी ने सैयम धारा आज किसी की आँख भरी आज किसी ने सैयम धारा आज किसी की बोलते जाएए और भावना भाते जाएए ऐसा मौका फिर पता नहीं कब आएगा धन्य हुए वे मात पिता और धन्य हुए वे घरवाले जिन के कुल को गौरव देने सैयम पथ पर निकल चले धन्य हुई हर आख आज वो जिसने यह देक्षा देखी हाँ धन्य हुई हर आख आज वो जिसने यह देक्षा देखी आज किसी ने सैयम धारा आज किसी की आख भरी हाँ धन्य धन्य यह मात्र भूमि इसकी माटी से तिलक करो हाँ धन्य धन्य यह मात्र भूमि इसकी माटी से तिलक करो हे भारत के राज दुलारे इसका तुम उधार करो धन्य धन्य है यह देक्षार थी धन्य धन्य है यह अपने अंगुठे को अपनी और हर दे की और करते वे धन्य धन्य है यह देक्षार थी धन्य धन्य है यह देक्षार थी जिस पर गुरु किर पाबर सी आज किसी नए सैयम धारा आज किसी की आँख बरी आज किसी नए सैयम धारा आज किसी की अख बरी जिस पर दुनिया नाज करे हां ऐसे जीना सैयम जीवन जिस पर दुनिया नाज करे ऐसे तपना जैसे चंद्र प्रभु दुनिया का संता पहरे शान बड़े शाशन की तुमसे शान बड़े बाउना भाईए कि मेरे से मेरे शाशन की शान बड़नी चाहिए शान बड़े शाशन की मुझसे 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 यही दुआ प्रभु से अपनी हाशान बड़े शाशन की मुझसे यही दुआ प्रभु से अपनी आज किसी ने सैयम धारा आज किसी की आँख बरी आज किसी ने सैयम धारा आज किसी की आँख बरी आज किसी ने सैयम धारा आज किसी की हथेली की कमल मुद्रा बनाएं हजहे का इस पर्ष दें होठों का इस पर्ष दें ललाड का इस पर्ष देते हुए अनन्त आकास में सिथ परमात्मा के शिप्री चन्णों में अपने पुस्पस अमरपित करें स्विकार ओप्रभू अर्ग हमारा शीकारो प्रबू अर्गे हमारा सीकारो प्रबू अर्गे हमारा दौनों हातेलियों का गर्षन कीजिए पुरी ताकत किर्सां गर्म हाट पैदा हो जाए अपने आँखों की और चैरे कि खिल खिल की मसाज करें अपने मुश्कुराएं कर बद अवस्था मुस्कुराएं मैं बड़ा सौभागे साली हूँ कि मेरे जीवन में ऐसे महन संतों का उद्य है और मैं ये भावना भाता हूँ कि मेरे जीवन में भी संत जीवन का उद्य आए मेरे जीवन में भी संत वेश का उद्य आए मेरे जीवन में भी सर्दै से बोलिए मेरे जीवन में भी मुस्कुराते वे धीरे तरी आखे खोलें और सबी आसपास विराजमान साधक परमात्माओं के चर्णों में प्रणाम समर्पित करें, सद्भावना समर्पित करें कि सबके जीवन में संत जीवन का उदे आए सब के जीवन ने संत वेश्का उदे आए बोल सेद चक्र भगवाने की चारित्र पद्द की